जमूरे तेरी बुद्धी कैसे हो गई मंद क्यूंकि अकल की सारी बाते इस बोरे में बंद तो चल मेरे छोरा खोल दे ग्यान का बोरा लेकिन हजूरे आला इस पर तो लगा है ताला अरे क्या चीज है तेरे लिए छोटा सा ये ताला जोर लगा के तोड़ दे मेरे लाला है इसे मैं खोलता हूँ काखागा की चावी से खुल जाए ग्यान का ताला शिक्षा सबको मिले छटे अग्यान का बादल काला बच्चे बूढ़े पढ़े पढ़े बालक और बाला शिक्षा बन जाए जनता का बर्ची भाला नहीं बपोती नहीं विरासर शिक्षा पैसे वालों की सबको शिक्षा मिले हटे जहालत सदियों सालों की गिली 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 फूँ झाल्चेêsल झाल्चेव महिला सविती जिन्दाबाद काउं गांगरोली शाखा हाँ अब पोस्टर बाजी भी शुरू हो गई काउं में ये सब हो रहा है और ये ठाकुर वगरे सो रहे हैं बाजने काउंगरोली शुरू हाँ माहिला समी दिन्दाबाद लगांडरोली शुरू जितने मर्ज़ी इश्तहा लगा है यहां पढ़ना ही किसे आ गया है इसी तरह ही शुरू होते हैं लपड़े ठाकुर साहब पहले ये महिला समितियां बनी अब ये पोस्टर बाजी शुरू कल कुछ और होगा इसलिए कहता हूँ वक्त रहते ही चेट जाएए बना लेने के देने पड़ जाएंगे अरे छोड़ो भी दानवीर बावने हफता दस दिन में सारा जोश ठंडा है जाएगा अरे छोड़ी है ठाकुर साब ठाकुर साब जब ये शिक्षा केंदर की बात उठी जब भी आपने यही कहा था कि हफता दस दिन से जादा ना चलने का आज कितने मेने हो गए और मुझे शिलाई सेंटर में दर्जनों आवे हैं कलना वे भी पढ़ने बैठेंगी कौन रोके गावने ठाकुर साब ये शिक्षा केंदर हमें ले डूबेगा ले डूबेगा और अब उपर से ये महला समिती साब को बच्पन में ही मारने में अकलमंदी है ठाकुर साब मुझसे पूछो मैं तो शहर में ये खुराफात बहुत बुगत चुका हूँ जिधर ये यूनियन और ये समितियां बनी इन कमीनों के तेवर ही बदल जाते हैं छाती पे चड़क तो उल्टाई हो रहा दीखे शहर में महिला समिती वालों ने जब अपने दानवीर बाबू की खाट खड़ी कर दी तो वो गाउं की तरह भागे और यहां पता चला कि महिला समिती पहले से ही यहां पहुंची वह है ठाकुर साब दानवीर का धंदा चले है या रुक है हमें उससे क्या पर गाम की तो सोचनी पड़ेगी गाम तो आज भी गाम है क्यों क्योंके गाम में आज भी परमपरा का जोर है उच नीच का फरक है बड़े बुड़ों की इज़त है पुराने रीती रिवाज है हमारी औरतें आज भी से डग के और गुंगड काड के आमें और अ लिया सब कुछ अब आप ही सोचो ठाकुल साथ बहु बीटियों पर इसका क्या आसर पड़ेगा कब तक बची रहेगी उनकी लाज शरम और ठाकुल साथ ये जो गाम में आपकी इतनी जद है इतना दबदबा है ये भी तब ही तलक हैगा जब तलक गाम गाम है ये पोस्टर य जिन्दाबाद मुर्दाबाद ये सब गुन की तरह खा जागा मारे गाम न है तो तुम चाहते क्या हो इन्हें महिला समीती बनाने से रोका तो जा नहीं सकता ना ठाकुल साथ ना महिला समीती बनाने तो खुछी से बनाने तो पर औरतों को महिला समीती का मेंबर बनने से औ रोक लो फिर वोई बात है कैसे रोक लो भला बताता हूँ बताता हूँ ठाकुर साब बताता हूँ चच्चा अलाओ रेमान अरे चच्चा आप स्लाव अलेकुम आई बैठेने नाया तुझे दो बाते बताने आया हूँ कान खोल करके सुन तुन्हें अशर्फी से निकाह किया हमसे बुजर्गों से मश्वरा के बगएर हम खाबोश रहे हाला कि उस यतीम और आवार अवरत से तेरे निकाह किम खिलाफे चच्चा आँखे मत ना दिखा जो बताया जा रहा है वो सुन अब जब निकाह पढ़वाई दिया है तो इसकी हरकतों पर पाबंदी लगा हरकत हैं कैसी हरकत हैं हरकत हैं अरे इन गया धर्मी औरतों के मदरसे में बैठना उठना क्या कम था जो कि होली के रंग भ मुसल्मान बीवी के फर्द फिर से सिखाने पड़ेंगे क्या बुर्का परदा तो कमबक्त में कभी करा ना और अब ये हिंदू तेवारों में शामिल होना कहता है बेहतर है चच्चा होली पूरा गाम खेलता है इसमें हिंदू मुसल्मान का सवाल ही पैदा ना होता जब का इसका खाविंद है इस करके मैं कहता हूं बंद करवा ये खुराफाथ वरना वरना बिरादरी बाहर करवा दूंगा फिर ना देखने का तू मेरा भती जाएगा चच्चा जाते ओजाते एक बात मेरी भी सुनने जिये कान खोल के बीबी होने के नाते मेरी बनावर की जीवन साथी है वो जीवन साथी जीवन साथी में वाना पड़ा हा जेदि वो भी तुझा लिखा है का? आकी मात्रा चंदर बिंदू व गाव जे तो कुछ भी याद ना रहता है जे देख तो जे बूल गई जीवन साथी जीवन साथी तो जे बाह है न हाँ वोई तो अमा जान लिखा है हाँ असल में जे बालग के बाट जैसे लड़े हैं जेभी चक्कर में खाई मुआ वालग canvas ऑडakter के से कैसे लड़े है वा जेब जे देख Gl़ मैं बताती मैं पेरि को बताती हो हुँ जे रमेश का गाव था गांगरीली वा ना गांगरोली गांगरोली यह तो ओ की मात्रा है है कि ना मो को तो सभी एकी जैसे लगे हैं मो को तो सभी एकी जैसी लगे हैं जे देखियो तो जे बड़ी की मात्रा ऐसी होए है चोटी की मात्रा ऐसी होए है और जे ओ की मात्रा है और जे तीनों ही मात्रा एक दूसरे से अलग हैं है कि ना है तो सही है तो सही तो फिर अरी त तू तो अपनी अम्मा को भी पढ़ाने लगी, सरम ना आती इस नो शरम की क्या बात है सुना देख हुल्टे जी को खुशी की बात है क्यों तुझे खुशी ना है रे तेरी छोरी आज इस लाग है गी बाजी सुसीरा बाजी सुना तुम्हें क्या हुआ रे उमर इलही शिलाएक इंदर प आने को मना उना कर रहा है क्यूं क्यूं मना कर रहा ठर्या 맞ॉआ ये मुल्ला जी घंघा के आया उसे पहले अल्मान को धंघा कि मेरा सिक्षा के इंदर पर जाना मना कर है जब रेमान ने भागा दिया तो बड़े भियां से काया कि विरादरी से निकार देंगे अरे कैसे निकार देंगे उमर इलाही और आमारी विरादरी भरत है क्या जो निकार देंगे मैं अभी कम बादो वासदा मासदा अभी चलो हाँ हाँ चलो जड़ा पता तो चले ये मुल्ला की इसके इशारे को विराद्री उपाहर करने के तर्टी बेर दिखा बीटा, मेरी सारी उंबर यहां बीद गई, गम, खुशी, सब में विराद्री वालों का साथ रहा है, मैं मुल्ला जी की बात को यसी ना टाल सक्या हूँ, अगर उना ने मेरा उक्का पानी बंद कर दिया तो मैं कहां जाओंगा, कहां रहूंगा, आद्मी को भाई बंदों के साथ रहना हो गए पेटा, और मेरी जी उमर ना है कि मैं अपना बोर्या विस्तर बातू और नाप की सीथ में नेकल जाओं, और कहीं और जाकर के अपनी जि जी ना है, यही मरना है विरादरी वालों के साथ, अच्छी चच्चा, तुम तो ऐसे कह रहा हो जैसे हम विरादरी के बाहर है, हम भी तो तुम से कुछ कह रहे हैं के ना, पर ना, मुल्ला जी ने एक घुड़की क्या लगा दी, तुम ने तो एकदाव हमसे मुही मोड लिय जी चच्चा, सब जाने हैं, यह सब ठाकुर और कामता के कहने पहर है, अब जे ही मर्जी है ठाकुर साब की, तो मुझे मन्जूर है, तीन पृष्टों से उननी का नमक खाया है, फिर वो ही बात, अरे कोई निखटु जे बात कहे तो भी मैं मान लो, चच्चा तुमने तो स अरे कामता है, अरे ठाकुर क्या देगा, उसे तो बस खसोटना आवे, उस कमभा खथ दान बीर के चंगूट से निकल कर पहली बार अपना धंदा सुरू किया, अरे सी करके जला पड़ा है भू, अरे बो नहीं चाहता है, कोई अपने पाउँ पर खड़ा हो है, इसलिए तो मुल्ला जी से फद्बा गलवा दिया, कमला तो ठीक कहती है, ठाकुर साब मुझे नाराज, गल्ती मेरी थी कि मैंने अपनी उकात के उपर सोचा, आदमी को अपने आपी में रहना चाहिए, अब मैं तो तुमारे किंदर पे नहीं आने का, देखो चच्चा, छोटा मूँ ब ठाकुर तो महिला समीती से परेसान है, अरे ये नहीं चाहता वो कि उसके बटाईदारों की और मजदूरों की ओड़ते अपने बलबूते कुछ कर ले, यादना है तुमें, जब किसान सभा बनी ही, और ये खेत मजदूर यूनियन बनी ही, तब भी तो भेजा गया मुल्ला संडामडोल है जागा, अगर औरते पड़ लिग गई, तो फिर कौन काटे का कौड़ी के भाब में इनकी फसले हैं, और कौन कामता को बेच लेगा उने पौने दाम में अपनी फसले, और कौन इन पंडेत और मुल्लाओं से गंडेता बीज बन बाएगा, अरे कौन करा अब मेटी की कैवे है, गरीब का साथ गरीब ही देवे है, अब मेटी तो नमाज का वक्त है जेवा है का छिलाई के इंगर तो आप खतम ही समझो दबू है हमारे लोग ना रे यासी, दबू नहीं है बखत आने पे जे लोग सेर भी बन सके एक बार इनके भिज्जे में जे बाद बैठनी चाहिए कि तुम्हारे की एसे कुछ है सके और यही बात हमें समझनी है कि उमर चच्चा जैसे लोगों को कैसे समझावें कि तुम कमजोर नहीं हो पर कमला के इंदर का क्या होएगा के इंदर खुलना तो अब इज़्जत का सवाल है या सुसिला के इंदर खुलेगा जब भी लोगों के दिमाग से ठाकूर का डर निकड़ेगा के इंदर तो अब हर कीमत में खुलेगा हरी पर चलावेगा कौन मैं चलाओंगी बड़े रिया को होगा खौफ ठाकूर का मुए ने पुष्टों से अंगूठी तले दबा के रखा है इन्हे उनकी रगों में होगा ठाकूर का नमत पर मैंने हमेशा अपनी मेहनत की कमाई खाई है मैं नडरूस मुए भवानी से हाँ कमला बेटी तू बे फिकर होके जा किसी भी लड़की को भेंज दे ना मेरे पास हफते भर में पकी दर्दन ना बना दिया तो थूख देना रशीदा भी के नाम पर हां नहीं तो बड़ी भी आपका दिमाग तो नहीं चल गया हां मेरा दिमाग चल गया है जंग खा रहा था इत्ते वरस घर में पड़े पड़े जाओ करो चुगली अपने आका ठाकुर से करो सिकायत मुल्ला जी से कह दो मेरी बुडिया पगला गई है कह दो उसने बगावत कर दी है आपके नमक के खिलाफ पढ़लिक के ही पिसमत को बदल पाएगी औरत पढ़लिक के साथ मर्ग के चल पाएगी औरत औरत जो बढ़ गई तो वो दब करने रहेगी हरगेस नए समाज के जुल्मों को सहेगी पढ़ने के हब को पानी की औरत ने है ठानी औरत की कहानी है ये औरत की जुबानी औरत की कहानी है ये औरत की जुबानी